Imran Masood साहब, आपने बयान का जिक्र किया तो उस बयान पर भी आ जाते हैं। वो जो अंग्रेजी में कहते हैं ना, let's address the elephant in the room, एक बयान है जो पहले क्लिक पर आता है, कथित विवादित बयान जिसमें बोटी बोटी काट देने का जिक्र होता है। वो बयान तो सबको पता है, ये भी पता है कि आपने उस बयान पर माफ़ी मांगी, लेकिन Saharanpur आकर हमको एक नई बात पता चली। हमको पता चला कि वो जो बयान है दो हज़ार चौदह के चुनाव से पहले लीक होता है और उससे कुछ बरस पहले का वो बयान है। और हमको ये भी पता चला कि वो बयान आपके चाचा रशीद मसूद के कैंप से ही लीक किया गया था आपकी चुनावी संभावनाओं को दो हज़ार चौदह की लोकसभा में खत्म करने के लिए। क्या रिएक्शन है आपका?
नहीं, ऐसा तो नहीं है। देखिए, वो जो बयान था, जिस जो आदमी मेरे साथ बैठा हुआ वो तो सच्चाई खुलती ना। वो जो मेरे साथ बैठे हुए थे साहब, जो मेरे साथ बैठे हमारे साथी थे, दलित साथी थे मेरे, उनकी डेथ हो गई इत्तेफाक से, हार्ट अटैक हुआ, डेथ हो गई। तो वो साथ में बैठे हुए, उनकी डेथ को जब इन्होंने जारी किया वो बयान, उस डेथ को हुए हुए छः महीने गुजर गए थे। तो वो कोर्ट के सामने चला गया, उसने कहा इसका तो इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं। क्योंकि जब दो हज़ार तेरह के दंगे चल रहे थे तो दंगों के अंदर मैं लगातार घूम घूम करके शांत रहने की अपील कर रहा था, और उसी के अंदर उन्हीं भावनाओं, क्योंकि हमारे यहाँ की ज़बान बड़ी खड़ी है और खड़ी बोली के अंदर वो इस तरह की भाषा का इस्तेमाल, मुझे नहीं अंदाज़ था कि इसका इतना ज़्यादा वो होगा। हमारे यहाँ बोला जाता है अक्सर, बेशतर मेरे मुँह से गालियाँ निकल जाती हैं, कार्यकर्ताओं को डांट देता हूँ तो लोग वो उसको मोहब्बत के रूप में लेते हैं। मेरी कभी आप देख लीजिए, आप यहाँ आप हमें मालूम करिए, पता चल जाएगा।
गालियों को मोहब्बत के रूप में लेते हैं।
मैं कई बार डांट देता हूँ, ज़ोर से बोल दूंगा तो उसको मोहब्बत के रूप में लेते हैं या मेरे मुझसे नाराज़ नहीं होते। लेकिन बहरहाल ये एक सभ्य समाज के अंदर अच्छा इसका संदेश नहीं जाता, तो इसीलिए मैंने माफ़ी मांगी थी। मैंने कहा यार इन शब्दों से शेष हुई तो मैं उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। मैं उसके अंदर कभी, क्योंकि मैं उस तरह का आदमी नहीं जिस तरह की छवि मेरी बनाई गई। Imran Masood को आप Saharanpur में आके पहचानेंगे, मीडिया के बनाए हुए Imran Masood को मत देखिए।
क्या है मीडिया का बनाया हुआ Imran Masood?
मीडिया का बनाया हुआ Imran Masood तो तालिबान से भी ख़तरनाक है। जो जो तालिबान को जिस तरह से आकर के यहाँ मोदी साहब आएंगे तो वो भी बोलेंगे, योगी साहब आएंगे तो वो भी बोलेंगे, लेकिन मोदी साहब योगी साहब यहाँ पर आकर के यहाँ के हिंदुओं से पूछेंगे Imran Masood क्या है। Imran Masood को अगर रात को दो बजे भी कोई आवाज़ लगाएगा तो उसका धर्म नहीं पूछूंगा, साथ चल दूंगा उसके। यह है Imran Masood. अगर किसी को किसी वक्त ज़रूरत है और मुझे आवाज़ लगाएगा तो मैं उसके साथ खड़ा हूँ। मुझे उसका धर्म और जाति से मतलब नहीं होता, मुझे इंसानियत से मतलब है और मैं इंसानियत के लिए लड़ता हूँ।